हे गाइस, देखो इस बाज़ार में बहुत सारे लोगों ने काफ़ी बड़ा नुकसान उठाया है। हालांकि बाज़ार अभी भी गिर रहा है और कुछ लोगों को तो अभी भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो गलत स्टॉक में पड़ जाते हैं और Average करना स्टार्ट कर देते हैं। तो भाई उसमें कितना भी Average कर लो, कुछ भी लगा दो उसमें, अपना घर भी लगा दो, लेकिन उसमें आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। देखो Average सही जगह पे करना चाहिए। देखो Average अगर आप गलत स्टॉक में कर, निवेश कर देते हो और वो गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, और कितना आप Average करोगे, बहुत बड़ी कंपनी होती है, है कि नहीं है? तो इसके वजह से आपको भयंकर बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इस Market में जो बड़े-बड़े प्लेयर हैं, राकेश झुनझुनवाला जैसे स्टॉक, सॉरी राकेश झुनझुनवाला जैसे जो प्लेयर हैं, वो बहुत सारे स्टॉक को बेच रहे हैं और बेचने के बाद वो प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। चाहेंगे तो वो भी तो Average कर सकते हैं गिरने के बाद, लेकिन कभी-कभी गलतियों को ना सुधार लेना चाहिए बिल्कुल। अब एक बात बताइए, जिसने आरबीएल बैंक को Average किया होगा स्टार्टिंग से, थोड़ा तो प्रॉफिट दिया उसने 100% का, उसके बाद से गिरना स्टार्ट हो गया। तो बताइए जिसने भी आरबीएल बैंक को हर प्राइस पे Average किया होगा, आज के डेट में उसको क्या रिटर्न मिला होगा? कुछ भी नहीं। हालांकि अगर देखोगे तो सबसे बड़ा फ्रॉड बैंक का, मतलब बैंक का जो बिगेस्ट फ्रॉड है ना, वो येस्टरडे ही खबर आई है सीबीआई की तरफ से। तो बैंकिंग सेक्टर में क्या होता है कि थोड़ा बहुत ज़्यादा रिस्क रहता है। मैं ये नहीं बोलता हूँ कि बैंक गलत होता है या बैंक गलत काम करती है, ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन रिस्क ज़्यादा होता है वहाँ पर, बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा रिस्क होता है, क्योंकि आप डायरेक्ट पैसा दे रहे हो ना। अगर आप प्रोडक्ट बेच के नुकसान करते हो तो बात समझ में आती है, लेकिन अगर आप डायरेक्ट पैसा दे देते हो, अगर आपने किसी को 1 लाख रुपया दिया केवल 5 या 10 हज़ार रुपये कमाने के लिए और उसने 1 लाख रुपये ही ख़त्म कर दिया, तो मान लो कि इसको रिकवर करने में आपको 20 लाख रुपये का ये लगाना पड़ेगा, कैपिटल लगाना पड़ेगा, तब जाके आपका इंटरेस्ट के साथ ये 1 लाख रुपये निकलेगा, 10 या 20 लाख रुपए। और वो लोग तो बड़े प्लेयर हैं तो बड़े अमाउंट में करते हैं, तो नुकसान भी बड़ा होता है वहाँ पर। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे स्टॉक बताने वाला हूँ जहाँ पर थोड़ी बहुत गिरावट होने वाली है, ठीक है। तो आपको Average कब करना है वो भी बताऊंगा, और कौन से कौन से Average, कौन से कौन से स्टॉक में आपको Average नहीं करना है ये भी पता होना चाहिए। तो ट्रेंड्स, ये स्टॉक देखो लंबे समय में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिया, लेकिन ये अपने हाई से थोड़ा बहुत गिरा है, लेकिन अभी भी ये स्टॉक और ज़्यादा गिर सकता है। ये स्टॉक का जो हाई था 1300 का था, 1300 का, और फाइनल प्राइस देखोगे तो 1346 रुपीज़ का था। लेकिन ये लोग बोल रहे हैं ट्रेंड जैसे स्टॉक को बेचने के लिए H D F C security की तरफ से, और इसका टारगेट दिया गया है आठ सौ रुपये, मतलब बीस परसेंट का गिरावट होने वाला है, बीस परसेंट से भी ज़्यादा ट्रेंड जैसे स्टॉक्स में। तो H D F C player अगर कुछ बोलता है तो हमें यहाँ पर सुनना चाहिए, बिल्कुल सुनना चाहिए, ठीक है। और उसके साथ साथ यहाँ पर आप चाहो तो ट्रेंड्स अगर वहाँ से गिरता भी आठ सौ रुपये के आजू बाजू तो आप Average कर सकते हैं। आप उसके साथ में देखिएगा तो हैवेल्स का टारगेट दिया गया है पंद्रह सौ रुपये, तो इसमें आप बाय ऑन डिप भी कर सकते हो। अब यहाँ पर टाइटन जैसी बड़ी कंपनी है, मैंने आपको बोला ना राकेश झुनझुनवाला ने भी बहुत सारे कंपनियों को बेचा है। टाइटन जैसी कंपनी का जो टारगेट दिया गया है one thousand seven hundred fifty rupees, कितना? One thousand seven hundred fifty rupees और ये स्टॉक चल रहा है टू थाउजेंड पे। अब बड़ी बात ये नहीं है, देखो इतनी बड़ी कंपनी को आपको बेचने के लिए बोला जा रहा है और वो ऑलरेडी टाइटन जैसा स्टॉक बहुत ज़्यादा गिर चुका है। आप चाहो तो खुद भी देख लीजिए, एक महीने का डेटा, पिछले छः महीने का डेटा देख लीजिए या एक साल का, तो आपको पता चलेगा कि टाइटन तीन हज़ार रुपये के बाजू में गया था, टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड दिख रहा है, लेकिन इसका हाई देखोगे तो two thousand seven hundred sixty eight rupees, मतलब दो हज़ार सात सौ आठ सौ रुपये का शेयर अगर आपको सत्रह सौ रुपये में मिल जाए थाउजेंड रुपीज़ के डिस्काउंट पे, तो सोच लो कितना बड़ा मतलब डिस्काउंट हो जाएगा, क्योंकि टाइटन जैसे स्टॉक गिरते ही नहीं है लंबे समय में, आप देख लो, और जब गिरते हैं तो उसके बाद फिर वो बहुत तेज़ भागते भी हैं। हालांकि अगर आप राकेश झुनझुनवाला का पोर्टफोलियो देखते हैं तो राकेश झुनझुनवाला ने टाइटन जैसे कंपनी को बेचा है और प्रॉफिट बुक भी किया है। हालांकि चालीस हज़ार शेयर से आजू बाजू देखो टाइटन कंपनी राकेश झुनझुनवाला ने बेचा है, यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, देख लीजिए राकेश झुनझुनवाला एंड इनके जो एसोसिएट वगैरह हैं वो सभी लोगों ने जो शेयर बेचा है, अपनी हिस्सेदारी कम की है, वो देख लीजिए यहाँ पर टाइटन जैसे कंपनी को भी उन्होंने बेचा है, इतनी मजबूत दमदार इंडियन होटल जैसी कंपनी को भी। तो राकेश झुनझुनवाला चाहेंगे तो ऐसे कंपनी में Average भी कर सकते हैं, कर सकते कि नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं भाई, लेकिन फिर भी ये लोग कैश पे बैठे हुए हैं। विजय खेड़िया ने भी इंटरव्यू में बोला कि अभी बहुत सारे स्टॉक को बेच के हम कैश पे बैठे हुए हैं। कैश पे इस वजह से बैठे हुए हैं क्योंकि सही टाइम पे इस्तेमाल करो अपना कैश तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे देखो एशियन पेंट, पेंट की दुनिया में सबसे अच्छा स्टॉक टू थाउजेंड सेवन रुपीज़ पे है, लेकिन ये भी अपने हाई से गिर के थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का उससे भी ज़्यादा हाई था। अब इसका हाई जो बताया जा रहा three thousand five hundred ninety rupees, मतलब थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के बाजू में ये स्टॉक चल रहा था, और अभी कितने में है तो टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड rupees में। अब जो बड़े बड़े एनालिस्ट हैं उनका मानना है कि ये स्टॉक अभी और गिर सकता है, two thousand five hundred fifty rupees पे आएगा, two thousand seven hundred fifty eight rupees में देखने को मिल रहा है ना, तो ये ढाई हज़ार रुपये के बाजू में आ जाएगा। मतलब जो स्टॉक फोर थाउजेंड जाने वाला है वो स्टॉक आपको ढाई हज़ार में ही मिल रहा है। तो ऐसे स्टॉक्स में आप बाय ऑन डिप कर सकते हो, चलेगा, बिल्कुल कर सकते हैं। इतना याद रखिएगा कि जितने बड़े-बड़े जो प्लेयर हैं इतने अच्छे अच्छे स्टॉक में बिकवाली की राय दी है, इतने बड़े-बड़े प्लेयर। देखो ये पेनी स्टॉक नहीं है जो डायरेक्ट आपको बोल दिया जाएगा कि फोर्टी परसेंट गिर जाएगा, फिफ्टी परसेंट गिर जाएगा, नाइन्टी परसेंट गिर जाएगा। ये पेनी स्टॉक और फालतू कंपनी नहीं है, पूरे इंडिया में दबदबा है इनका। तो ये स्टॉक में अगर दस बीस तीस परसेंट का भी अगर गिरावट की राय देते हैं तो बहुत ज़्यादा होता है उनके लिए, बहुत ज़्यादा होता है। तो जैसे कि देखो अगर आप बंधन बैंक जैसे स्टॉक्स में Average करते हो क्योंकि गिरा हुआ है तो मैं आपको बोलूँगा नहीं, ऐसे जगह पे Average मत कीजिएगा, नहीं तो आप Average करते करते थक जाओगे, लेकिन आपको एक रुपया भी वापस नहीं मिलेगा और टोटल कैपिटल भी आपका नेगेटिव में रहेगा। तो सही जगह Average करें ताकि अच्छा प्रॉफिट मिले। तो और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री।
डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो। देखो अभी जो है कंस्ट्रक्शन वाले स्टॉक में Average मत कीजिएगा, बैंकिंग सेक्टर वाले स्टॉक में मत कीजिएगा, IT sector में भी अभी Average मत कीजिएगा। IT sector में कब करना है? IT sector में आपको सितंबर में Average करना है, सितंबर में। वहाँ पर लास्ट इंटरेस्ट रेट जो रहेगा फिफ्टी बेसिस पॉइंट वो बढ़ा हुआ रहेगा, और फिफ्टी बेसिस पॉइंट के बाद जो आएगा नेक्स्ट वो आएगा ट्वेंटी फाइव बेसिस पॉइंट, तो वहाँ पर आप Average कर सकते हो IT sector में। बाकी बैंकिंग, कंस्ट्रक्शन और भी मतलब बहुत सारे मैं आपको बोलूँगा इंटरटेनमेंट वगैरह, वो सारी चीज़ों से दूर रहिएगा।